How to edit videos like Mister Logic. पहले जानते हैं mr logic ऐसे क्लिप्स कैसे बनाता है। इसके लिए आते हैं काइन मास्टर पर। अब वीडियो के जिस पोर्शन को एडिट करना है उसको कट करके सेलेक्ट करो और सेलेक्ट करने के बाद ऊपर क्लिप ग्राफिक्स नाम का ऑप्शन आएगा, उसे क्लिक करो। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करो और तुम्हें गेट मोर का ऑप्शन आएगा और तुम्हें जो टेम्पलेट्स चाहिए तुम यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे वो टेम्पलेट है जो mr logic use करता है। और तुम्हें जो टेम्पलेट्स अच्छे लगते हैं वो तुम इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल करने के बाद टेम्पलेट पे क्लिक करो और इनमें से एक को चूज करो और राइट साइड पे तुम्हें टेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, उसमें तुम्हें अपने वीडियो से रिलेटेड टेक्स्ट को लिखना है। जैसे मेरे वीडियो का टॉपिक था how to edit like Mister Logic, तो मैंने लिखा एडिट लाइक mr logic. उसके बाद टेक्स्ट को कॉपी करना है, फिर बाकी के टेक्स्ट ऑप्शन में तुम्हें वो पेस्ट करना है। और इतना करने के बाद तुम देख सकते हो कि वीडियो mr logic जैसे ही बना है। और तुमने जो तीन चार जगह पे टेक्स्ट लिखा था ना, वो यहाँ पे शो हो रहा है। अब mr logic थोड़ी ना ऐसे ही क्लिप्स बनाता है। तुम देख सकते हो कि mr logic ने ऐसे ही क्लिप्स भी यूज किया अपने वीडियो में।
पर इसे बनाए कैसे?
बताता हूँ। इसके लिए तुम्हें पिक्सल फ्लो ऐप को इंस्टॉल करना होगा। और इंस्टॉल करने के बाद तुम देख ही सकते हो कि इसमें बहुत सारे टेम्पलेट्स है, उनमें से एक टेम्पलेट को चूज करो। तुम देख ही सकते हो कि यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन दिया है, मतलब इधर तुम जो भी लिखोगे वो तुम्हारे वीडियो में भी दिखेगा। मैंने अपने वीडियो से रिलेटेड टेक्स्ट लिखा है, मतलब एडिट लाइक mr logic लिखा है। इसके साथ तुम्हें चेंज एलिमेंट कलर्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिससे तुम्हें ये जो एक्स बना हुआ है ना उसका कलर चेंज कर सकते हो। और इसके साथ तुम्हें टेक्स्ट का साइज और पोजीशन चेंज करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। और इसके साथ तुम टेक्स्ट का फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। और mr logic इसी तरह का टेम्पलेट यूज करता है अपने वीडियो में। और अगर तुम्हें जानना है कि mr logic के वो दो ग्रोथ फैक्टर्स क्या है जो किसी ने नहीं बताया, तो लेफ्ट थंबनेल पे क्लिक करो। और अगर तुम ये नहीं चाहते हो कि वीडियो एडिट करते करते तुम्हारी आंखें दुखे, तो राइट थंबनेल पे क्लिक करो।